आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो आप अभी कर लीजिए वरना बाद में पछताना पड़ सकता है। तो बात करेंगे सबसे पहले तो हमारा शानदार एडिक्शन, स्ट्रेस और टाइम मैनेजमेंट का कोर्स। ये आठ सौ रुपये का कोर्स है टोटल, और तकरीबन पचास किताबों का रिव्यू है, पच्चीस लेक्चर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, ज़िंदगी बदल जाएगी। तो सबसे पहले वो बीस चीज़ें मैं बताऊंगा, बीस स्टेप्स आपको बताऊंगा जो मैंने कोर्स में भी बताई है, उसको तो बहुत अच्छे से बात की है, लेकिन इससे आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना, आप खुश होते जाएंगे, आपका हैप्पीनेस का ला-, जो ग्राफ है वो ऊपर जाएगा। तो द फर्स्ट थिंग, पहला पॉइंट, हेल्थ, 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 सेहत ज़रूरी है। अपनी सेहत का ख्याल रखो वरना लेने के देने पड़ जाएंगे। सेहत से कोई समझौता मत करो, सेहत तुम्हारी नंबर वन प्रायोरिटी पे है। खाते हो, ठूंसते हो, शराब, सिगरेट, आपको लगता कुछ नहीं होगा, लेकिन जिस दिन पढ़ोगे उस दिन अकल ठिकाने आ जाएगी। देख लीजिए, पूछ लीजिए, जिन्होंने शराब पी, जिन्होंने सिगरेट पी, जिन्होंने ऊल जलूल खाया है, जब वो हॉस्पिटल से निकलते हैं ना, उसके बाद वो छोड़ देते हैं, क्योंकि वो डेथ लाइक एक्सपीरियंस होता है। तो बेस्ट यही है कि लिमिटेड रखो हर सारी चीज़ें, सब एकदम लिमिटेड, ओके। तो हेल्थ इज वेरी इंपॉर्टेंट। दिन का एक घंटा या आधा घंटा कम से कम अपने ऊपर दो, okay. So it is very very important, mental और फिजिकल दोनों हेल्थ। इससे आगे जाके आप बहुत फिट रहेंगे, okay. Second point, family is number one. Family को थोड़ा वक्त दो। मुझे पता है कि अभी पैसे चक-, कमाने के चक्कर में आप काफ़ी बिजी हैं, you are super busy, but give your time to your family. अपने फैमिली के साथ वक्त गुजारो, सबसे अच्छा तभी लगता है जब भी आप परेशान हो ना, जब आप अपनी फैमिली के साथ होते हैं ना, उससे अच्छा कुछ नहीं है। थोड़ा ट्रिप मार लो, थोड़ा बहुत यू नो, अ, लोगों से मिल लो जिनसे आप मिले नहीं हो, थोड़ा सा सोशल बन जाओ, कमाल हो जाएगा। थर्ड, देखो डेथ इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने काफ़ी किताबें पढ़ी है डेथ को लेकर, गरुड़ पुराण तो पढ़ी ही पढ़ी है, अभी सदगुरु की एक बहुत शानदार किताब है डेथ, वो पढ़िएगा आप। तो ओशो भी यही कहते थे हर वक्त, everyone use to say, in fact J Krishnamurti भी यही कहते थे कि death is a very beautiful thing. हमारी आयरनी है कि हम डेथ के लिए नहीं पढ़ाते, बट आपको डेथ के लिए प्रिपेयर रहना और डरना नहीं है डेथ से, ये तो होना ही है। आप जितने भी होली स्क्रिप्चर्स देखोगे उस पर मौत पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। तो डेथ सबको आनी है, प्रिपेयर करो उसके लिए अपने आप को। यस, डेथ ऐसी होनी चाहिए। कहते हैं स्वर्ग नर्क क्या है, डेथ के समय आप क्या बोल रहे हो, क्या सोच रहे हो, बहुत परेशान होकर जा रहे हो तो नर्क है, खुशी खुशी जा रहे हो तो स्वर्ग है। तो prepare yourself for death, this that is the ultimate goal, ठीक है। और इसके लिए आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो, काफी अच्छा अच्छा पढ़ सकते हो, मेडिटेशन कर सकते हो, थोड़ा स्पिरिचुअल हो सकते हो, प्रेयर्स कर सकते हो, हम्बल हो सकते हो, काइंड हो सकते हो, और डरना तो है ही नहीं, ये तो सबके साथ होना है। Okay, so it is very very important, है ना। अगला देखो, याद रखो एक चीज कि जैसे जैसे हम बड़े होंगे वैसे वैसे दुख आएगा। So you have to understand, you have to learn how to grieve, कैसे दुख मनाना और कैसे दुखी होना है। इस दुनिया में तुम आए हो तो ये होना ही है, लोग आएंगे। इसीलिए कहते हैं ना कि भाई मोक्ष मिल जाए तो खेल खत्म, दोबारा यहाँ पे जन्म ही नहीं लेना है। लेकिन मोक्ष की, मोक्ष की इच्छा करना भी वो भी कर्म है, वो भी आप बंधन में बन जाओगे। तो बेस्ट क्या है? बेस्ट यही है कि जो है उसको एक्सेप्ट करो। सपोज करो कि जब जिसे तुम बहुत प्यार करते हो वो चला गया तुम्हारा, क्या कर सकते हो? तुम्हारे हाथ में है ही नहीं, तुम कुछ नहीं कर सकते। मेरे पिताजी का जब देहांत हुआ चौबीस तेईस दिसंबर को अभी, तो मैंने कभी जिंदगी में नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। मतलब देखो क्या होता है, अगर आप कोई बीमार है तो आप प्रिपेयर रहते हो, लेकिन एकदम से कोई ऐसे चला जाए। अगले दिन उनको आगरा जाना था, एकदम फिट थे, मेरी अभी शादी हुई थी अट्ठाईस नवंबर को, और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, कोई टेंशन की बात थी ही नहीं। लेकिन एकदम से हम देखते हैं एकाएक मेरे पिताजी को रात में उनको सांस लेने में प्रॉब्लम हुई, जब तक हॉस्पिटल ले गए, हार्ट अटैक। अब क्योंकि मैंने ये चीज़ें प्रैक्टिस की हुई हैं तो मैं बहुत जल्दी संभल गया, क्योंकि मुझे पता है ये सब चीज़ें होंगी। जब पिताजी, क्योंकि मैं अपने पिताजी से सबसे ज़्यादा प्यार करता था, तो बहुत ज़्यादा मैं एकदम बहुत दुखी हुआ, बहुत ज़्यादा। मतलब शायद मेरे जैसे पिताजी अगर हर किसी के हों तो सबकी ज़िंदगी बदल जाए, ठीक है। एक दोस्त जैसा रिलेशन था उनके साथ, तो बड़ा ही एक दुख हुआ मुझे। महान थे वो इंसान, महान शख्सियत। मतलब लखनऊ में तो जहाँ पे भी, इनफैक्ट पूरे एलडीए में मैक्सिमम एट्टी परसेंट, अरे कैसे हो गया, कैसे हो गया, इतना गजब थे इंसान वो। लेकिन अब वही है कि अब मुझे उनके उसके लिए प्रिपेयर रहना है। आगे भी होगा, आगे भी मेरे लव्ड वंस जाएंगे, but I have to be prepared. मेरे पीछे ही यहाँ मोहल्ला है, वहाँ पे अड़तीस साल का एक आदमी सुबह नौ बजे अपनी बच्ची को, छुट्टी थी उसकी, अपनी बेटी को चॉकलेट्स दिला के लाया। आ गया, सब कुछ बढ़िया। दस बजे कुछ प्रॉब्लम हुई होगी उसके घर में लाइट में, और उसने खुद से ठीक करना सोचा कि चलो मैं खुद से ठीक कर लेता हूँ। करंट लगी, मर गया। जब यहाँ से उसकी शव यात्रा जा रही थी हिल जाते आप। अगर आपको लगता है आपका दुख बहुत बड़ा है तो जाओ शमशान घाट या किसी ऐसी जगह चली जाओ जहां जिसकी मौत हुई है, सब कुछ सही हो जाएगा। इमरजेंसी वार्ड में चले जाओ सरकारी हॉस्पिटल में। लेकिन फिर एट दैट सेम टाइम मुझे लगा कि भाई ये होना ही है, आप कुछ भी नहीं, ये चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है। आपके कंट्रोल में है कि बस आप अपने आप को स्ट्रांग बनाते रहो और इन चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहो कि ये होना ही है, क्योंकि when you are prepared, life is very unpredictable. आपको नहीं पता आपके कर्म कैसे हैं, आपने पिछले जन्म में क्या किया होगा, प्रारब्ध है हमारा नहीं है, वी डोंट नो। ठीक है, अगला देखो, याद रखो कि एक इच्छा शक्ति जरूर होनी चाहिए। इच्छा रखो, पैसा बनाओ, प्रॉपर्टी बनाओ, मेहनत करो, आज मेहनत करो, कल इसका तुमको इनाम मिलेगा। ये गरीबों वाली मेंटालिटी नहीं है, अमीरों वाली मेंटालिटी रखो ताकि आप आगे बढ़ते रहो, लगातार आगे बढ़ते रहो। ठीक है, बुद्धास ब्रेन में एक बहुत बढ़िया बात थी, खुशी। जब आप खुश होते हो तब आप एक्चुअल में आगे बढ़ते हो। So always chase happiness over bitterness. मान लो कि आप सुबह सुबह जा रहे हो, आपका किसी से झगड़ा हो गया, दो तरीके इसको देखने के। पहला, झगड़ा हो गया, दिन भर सोचते रहो, उस इंसान से कोई लेना देना नहीं, वो चला गया। दूसरा कि यार छोड़ो, आगे बहुत काम है, झगड़ा ही हुआ, हो सकता इससे और बड़ी चीज भी हो सकती थी, मारपीट मर्डर तक हो सकता था, वो तो नहीं हुआ, कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ, लाइफ ऐसे ही है, कभी आपको अच्छा मिलेगा कभी बुरा मिलेगा। ह्यूमन साइकोलॉजी ये कहती है कि जो अच्छी चीज़ें वो हम भूल जाते हैं, इंसान 80% नेगेटिव चीज़ें याद रखता है, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए। सो ऑलवेज देखो, जब थॉमस एडिसन की फैक्ट्री पूरी जल गई, वो इंसान हंस रहा है। आपका पूरी जीवन की कमाई जल जाए, आप हंसोगे नहीं? वो हंस रहा है, कोई बात नहीं, नए से बना लेंगे। ये एटीट्यूड होना चाहिए। हर दुख में खुशी ढूंढो। इतनी प्रॉब्लम है कोई बात नहीं, सीख तो रहा हूं मैं, परिवार के साथ तो अच्छा है, तप रहा हूं मैं, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है, जब फल मिलेगा तो मजा आएगी। खुशी ढूंढो, ठीक है, ऑलवेज चेज हैप्पीनेस। उसके बाद याद रखो कि अपनी स्ट्रेंथ पे काम करो, जो आपकी स्ट्रेंथ है उसको लगातार बढ़ाते जाओ, जो आपका पैशन है उस पर काम करो। मैं 10 घंटे तक लगातार क्लास ले सकता हूं और मुझे अच्छा लगेगा क्योंकि ये मेरा पैशन है। सो वर्क ऑन पैशन, कमाल होगा। अगला, मेडिटेशन और ब्रीदिंग, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़ा सा वक्त दे दो। मेडिटेशन आपको कोई योगा नहीं, योगी नहीं बना देगा, लेकिन हाँ, हर कोई योगी नहीं बन सकता, लेकिन आपको बहुत ही, आपको लड़ने की शक्ति दे देगा। ठीक है, आप शांत होगे। जिस दिन आप मेडिटेशन करके निकलोगे ना, उस दिन बहुत अच्छा होगा। तो थोड़ा बहुत मेडिटेशन जरूर करो, इससे आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो बनी रहेगी। अगला, इंट्यूशन को ट्रस्ट करो ऑलवेज। आपकी अंतरात्मा कई बार सही कहती है।
आपका अंदर का जो भगवान है ना, वो चीख चीख के बोलता है कि बेटा ये गलत है। अगर जैसे मुझे याद है कि मतलब मैंने एक जगह इन्वेस्ट किया था और अंतरात्मा किसी के कहने पे मैंने कर दिया था, अंतरात्मा मेरी बोल रही थी कि मत करो मत करो मत करो, और मैंने फिर अंतरात्मा की सुनी, मैंने नहीं किया उसमें। एकदम लास्ट मोमेंट पे मैंने वो डील कैंसिल कर दी और उसके बाद वो पूरा स्कैम था। सो, कई बार अंतरात्मा जो होती है ना आपकी, ये आपको बहुत कुछ बताती है, बहुत कुछ सिखाती है, तो उस पर ट्रस्ट करो, ठीक है, ट्रस्ट योर इंट्यूशन। उसके बाद अच्छे दोस्त बनाओ, कम दोस्त रखो, अच्छे दोस्त रखो, अच्छे लोग रखो जो आपके इर्द गिर्द हों, आपको सपोर्ट, अच्छा एक सपोर्ट सिस्टम बनाओगे तो उससे आप खुश रहोगे। क्या आज आपके पास कोई ऐसे दोस्त है या कोई ऐसा है जब आप परेशान होते हो आप उनके पास जा सकते हो? अगर है तो आपसे लकी कोई नहीं है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगला, चिंता चिता के समान है, सो स्टॉप वरिंग ऑलवेज, ठीक है, क्योंकि वरिंग एक वेस्टेड एनर्जी है। 99% हम वो चीज़ें सोचते हैं जो असली में कभी होगी ही नहीं, तो छोड़ दो, जो हो रहा है सो हो रहा है, बस फ्लो के साथ जाओ। फ्लो का हमने कोर्स भी बहुत ही शानदार बनाया और इसमें मैं स्ट्रेस मैनेजमेंट पे सारी चीज़ें मैंने बहुत बढ़िया तरीके से समझाई भी है। फ्लो के साथ जाओ, ठीक है, जो है सो है। मुझे पता है ये चीज़ें मुश्किल है, बट करना आपको ही है, वरना दिक्कत तो होगी, है ना। उसके बाद देखो, रिग्रेट कभी मत करो, याद रखना, या तो आप सीखते हो या तो आप सीखते ही हो, है ना। फेलियर जैसा कोई चीज नहीं होती, तो there is nothing called failure, आप सीखते ही हो। रिग्रेट करोगे, यार एक साल निकल गए, आठ साल निकल गए, उसके साथ रिलेशनशिप पे था, अरे भाई वो तुमको कितना कुछ सिखा के गया है, यही होना था तुम्हारे साथ। हर इंसान की जिंदगी वेस्ट होती है, याद रखो। एक टाइम पीरियड ऐसा आता है जो वेस्ट होता ही है, लेकिन वो टाइम पीरियड सबसे क्रूशियल टाइम पीरियड होता है, क्योंकि उसी टाइम पीरियड में जिंदगी सिखाती है तुमको। एक्सपीरियंस हमेशा बहुत शानदार होता है, याद रखना। किताबी बातें बेकार, मेन एक्सपीरियंस है। जो तुम एक्सपीरियंस करोगे ना वो अलग ही है। तो ये जो जिंदगी तुमको सिखाती है ना, जो थपेड़े मारती है, भले ही तुमने कुछ नहीं किया लेकिन उस कुछ में भी तुमने बहुत कुछ कर लिया, क्योंकि तुम बहुत कुछ सीखे हो। तो ये चीज हमेशा याद रखना। अगला देखो, अ, हमेशा अपने पेरेंट्स की हिस्ट्री जानो, याद रखो, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा आपको ग्राउंड टू अर्थ, आपके जो दादा परदादा पेरेंट्स हैं उन्होंने जीरो से बहुत कुछ बनाया होगा, वो आपको ना काफी कुछ सिखाती है। कहते हैं ना कि जो बड़े बुजुर्ग हैं उनकी बातें माननी चाहिए, क्योंकि वो एक्सपीरियंस है उनके पास। हर गलत चीजें मत मानो, लेकिन सही चीजें हमेशा माननी चाहिए। पंद्रहवां पॉइंट, ठीक है, एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट। जो मैं हमेशा, बहुत लोग बहुत पैसा कमाते हैं, पोजेशंस, बट वो एक्सपीरियंस नहीं करते हैं, उनकी लाइफ ही बेकार है। जो भी आप पैसा कमा रहे हो आपके एक्सपीरियंस के लिए, हर एक चीज एक्सपीरियंस करो, घूमो फिरो, यही आपका रियल वेल्थ है। ये चीजें जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हो ना, यही आपका एक्सपीरियंस, यही आपकी रियल वेल्थ है, यही आपका रियल पोजीशन है। ये मटेरियलिस्टिक थिंग नहीं, ये आपको कोई एक्सपीरियंस, कोई मजा थोड़ी ना दे रही है। ये तो बस आप नहीं यार छोड़ो, नहीं लेना, नहीं पैसा है तो नहीं कार करना, अरे कार लो, चलाओ, देखो तो कितना अच्छा लगता है, एक्सपीरियंस, घूम के आओ, खूब घूमो, पूरी दुनिया घूमो, एक्सपीरियंस लो।
है ना? तो एक्सपीरियंस ओवर पोजीशंस याद रखना कि ये हमेशा जितनी आप मटेरियल जमा करते हो ना वो एक्सपीरियंस उससे लो, क्योंकि यही आपको जिंदगी, यही आपकी नैया जो है वो पार लगाएगा। ओके, ऐसा Environment चूज करो जो आपकी फैमिली और आपको सपोर्ट करता हो हमेशा, ठीक है। Environment अच्छा होना चाहिए, जितने अच्छी जगह रहोगे, जितने अच्छे से रहोगे और जितने अच्छे से अपने आप को रखोगे, उतना ही जिंदगी में आगे बढ़ते जाओगे। और ये फैमिली भी आपकी डिजर्व करती है। याद रखना, आपकी सक्सेस सिर्फ आपकी नहीं है, पूरी फैमिली जो है वो बदल जाती है। तो इसीलिए it is very very important. Save and invest. Invest, earning का, अर्निंग कम है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है तो बेवकूफ़ हो आप। अर्निंग ज़्यादा है, सेविंग सेविंग है तो भी बेवकूफ़ हो। बैलेंस बना हुआ तो बेस्ट है। सेव कभी करो, इन्वेस्ट भी करो, पैसा रखो नहीं, उसको इन्वेस्ट करते रहो ताकि वो पैसा जो है वो डबल ट्रिपल होते हैं, ठीक है। देखो याद रखना कि हर चीज ना ना करो, कैलकुलेटेड रिस्क दो, हर चीज ना ना मत करो, टेक कैलकुलेटेड रिस्क जो कि आपको बहुत ही ज्यादा आगे ले जाएगा। अगला उन्नीसवां पॉइंट, अपनी बीवी या फिर जो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, पहली बात तो अच्छा साथी चुनो। अगर आपको कोई हस्बैंड है या बॉयफ्रेंड है, साथी अच्छा होना चाहिए। और जब साथी अच्छा है तो अपनी पत्नी या अपनी गर्लफ्रेंड जो भी है या बॉयफ्रेंड हस्बैंड जो भी है, उनसे एक अच्छा कनेक्शन बनाओ। क्योंकि याद रखना कि एक ही रिश्ता है जो आपके अंत तक साथ देता है, वो है आपका हमसफर, ठीक है, जो आपके साथ है, जो आपको सपोर्ट कर रहा है। तो हमेशा ऐसे ही लोगों के पास जाओ, ऐसे ही लोगों से शादी करो, या इसीलिए शादी करने से पहले छह सात आठ महीने जान लो एक दूसरे को। और जब तुमको लग रहा है कि हाँ मजा आने वाला है, मैं इसके साथ पूरी जिंदगी गुजार सकता हूं, तो शादी करो, क्योंकि यही आपको जिंदगी भर सपोर्ट करेगा। ओके, तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करिए, मजा आ जाएगी। Thank you so much.